हेलो स्टूडेंट, मैं विशाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका Tayari Online में। आज के वीडियो में हम 2 अगस्त के Current Affairs को देखेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपना वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर ले, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? हमारा पहला क्वेश्चन है, देश का कौन सा पहला राज्य होगा जिसकी तीन राजधानियां होंगी? यानी हमारे देश में अब एक राज्य ऐसा हो गया है जिसकी तीन राजधानियां हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमारे देश में ऐसा कौन सा राज्य था जिसकी दो दो राजधानियां थी। तो चलिए देखते हैं हमारा ऑप्शन क्या है। ऑप्शन नंबर एक है हरियाणा, ऑप्शन नंबर बी है तेलंगाना, ऑप्शन नंबर सी है आंध्र प्रदेश और डी है छत्तीसगढ़। तो आप मुझे बताइए कि हमारे देश में ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी तीन राजधानियाँ एक अगस्त को बन गई। तो हमारे देश का जो राज्य है वो ऑप्शन इसका सी सही है, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ऐसा राज्य है जिसकी तीन राजधानियां बन गई है। चलिए इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा और डिटेल में जान लेते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इससे पहले राजधानी क्या थी। तो इसके इससे पहले आंध्र प्रदेश की जो राजधानी थी वो अमरावती थी। क्या थी? अमरावती। आप मैप में देख भी सकते हो। और आपको मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके हम आपको हमारे देश के सभी राज्यों की राजधानियां पता होनी चाहिए, खासकर जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं इनकी तो आपको याद होनी चाहिए। इसके अलावा और क्या क्या इस क्वेश्चन से इस क्वेश्चन से क्वेश्चन बन सकते हैं, देखते हैं। चलिए सबसे पहला तो क्वेश्चन बनता है कि यहाँ के राज्यपाल कौन है। तो यहाँ के राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंद जी। चलिए दूसरा देखते हैं, मुख्यमंत्री कौन है यहाँ के? मुख्यमंत्री है जगनमोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां बनी, क्यों बनी भाई, ये भी हमें हमें पता होना चाहिए। तो आंध्र प्रदेश की जो तीन राजधानियां बनी है इसके तीन काम को लेकर बनी है। पहला तो कौन सा काम है? एग्जीक्यूटिव कैपिटल, यानी जितनी भी कार्यपालिका की का, काम हुआ करेंगे ना वो कहाँ पे हुआ करेगा, तो विशाखापत्तनम। तो जो आंध्र प्रदेश की पहली राजधानी है वो विशाखापट्टनम। और ये क्यों है? क्योंकि यहाँ पर एग्जीक्यूटिव कैपिटल कहलाएगी ये, क्योंकि यहाँ पर कार्यपालिका के कार्य हुआ करेंगे। दूसरा कौन, दूसरी राजधानी क्या है? तो दूसरी राजधानी है अमरावती को कौन सी राजधानी बनाई है? तो लेजिस्लेटिव कैपिटल बनाई है। यहाँ पर राज्य की विधानसभा लगेगी, इसीलिए इसको क्या बोले, लेजिस्लेटिव कैपिटल बोला गया है। अगला तीसरी कौन सी राजधानी है? तो जुडिशियल कैपिटल। यहाँ पर जो है आंध्र प्रदेश का कोर्ट होगा। ये कौन सी जगह है? कुरनूल। तो हमें पता चल गया आंध्र प्रदेश की कितनी राजधानियां बनी है। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां बनी है, एक एग्जीक्यूटिव कैपिटल, एक लेजिस्लेटिव कैपिटल और एक जुडिशियल कैपिटल। तीनों के नाम कौन कौन से हैं? एग्जीक्यूटिव कैपिटल जो है वो विशाखापट्टनम, लेजिस्लेटिव कैपिटल जो है वो अमरावती और जो जुडिशियल कैपिटल है वो कुरनूल में बनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम।
अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन देख लेते हैं सबसे पहले, Hardik Satish Chandra Shah, option number B Rajiv top Topno, option number C Archana Soreng, option number D Pritam Singh. अब आप इसमें से बताइए मुझे कि किसे जो है वो प्रधानमंत्री का निजी सचिव नियुक्त किया गया है। इसका आंसर है हार्दिक सतीश चंद्र शाह। चलिए हार्दिक सतीश चंद्र शाह जी के बारे में जान लेते हैं। देखिए हार्दिक सतीश चंद्र शाह जी जो हैं वो किसकी किसका स्थान लेंगे, यानी राजीव टोपोन का स्थान लेंगे। यानी इससे पहले प्रधानमंत्री के जो हमारे जो पीएम है उनका उनके निजी सचिव कौन थे, तो राजीव टोपोन जी थे। ये भी क्वेश्चन में आ जाता है कि हार्दिक सतीश चंद्र शाह से पहले प्रधानमंत्री के जो सचिव थे वो कौन थे, तो राजीव टोपोन। आपको ये भी याद रखना है। अगला क्या सतीश चंद्र शाह के बारे में, तो हार्दिक सतीश चंद्र शाह इससे पहले प्रधानमंत्री कार्यालय के उप सचिव रहे हैं। यानी इससे पहले क्या थे हार्दिक सतीश चंद्र शाह जी, तो प्रधानमंत्री कार्यालय में उप सचिव के रूप में कार्यरत थे। इससे भी आगे जान लेते हैं कि सतीश चंद्र शाह जी क्या कर रहे थे, तो सतीश चंद्र शाह जी थे वो गुजरात के 2000 बैच कैडर के ऑफिसर हैं, यानी अधिकारी हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य ने कोरोना वायरस से बढ़ते मामले को देखते हुए लॉकडाउन को कितनी तारीख तक बढ़ा दिया है? चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर वन है सोलह अगस्त, ऑप्शन नंबर बी है ट्वेंटी फाइव सितंबर, ऑप्शन नंबर सी है thirty first August, option number D है टेन अक्टूबर। तो कब तक लॉकडाउन को बढ़ा बढ़ा दिया गया है बिहार में? तो इकतीस अगस्त तक बिहार में लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। तो हमने यहाँ पे किसकी बात की, किस राज्य की? बिहार की। तो हमें बिहार के बारे में भी कुछ जानकारी रहनी चाहिए। तो बिहार की, बिहार है जो राज्य, उसका कैपिटल क्या है? आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि बिहार का कैपिटल क्या है। इस क्वेश्चन से संबंधित और भी कुछ मुख्य तथ्य जान लेते हैं। तो सबसे पहला, बिहार के जो राज्यपाल है वो कौन है? फागू चौहान जी। कौन है? फागू चौहान जी बिहार के अभी राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री सबको पता होगा, बिहार के जो मुख्यमंत्री है वो नीतीश कुमार जी। ये नीतीश कुमार जी की फोटो है। इसकी राजधानी इसकी राजधानी पटना है। अब देखिए बिहार के जो पड़ोसी राज्य हैं, जो पड़ोसी देश है, उनके बारे में भी जान लेते हैं। बिहार के उत्तर में जो नेपाल है, नेपाल देश, दक्षिण में झारखंड झारखंड राज्य है, पूर्व में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश स्थित है। हमें ये भी याद रखना है कि बिहार के जो पड़ोसी राज्य हैं या जो पड़ोसी देश है वो कौन कौन सा है। तो उत्तर में नेपाल हो गया, दक्षिण में झारखंड हो गया, पूर्व में बंगाल हो गया, पश्चिम में उत्तर प्रदेश हो गया। अब देखिए सन 1936 में उड़ीसा और सन 2000 ईस्वी में झारखंड बिहार से जो थे वो अलग हो गए हो गए थे। यानी बिहार से 2000 में झारखंड अलग हुआ और उससे पहले 1936 में कौन सा राज्य अलग हुआ था? उड़ीसा हो, अलग होकर एक राज्य बना था। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। तो हाल ही में किस राज्य में 1 सितंबर से धार्मिक स्थल खोलने की घोषणा की गई है? तो देखते हैं ऑप्शन क्या है। A Punjab, B Delhi, सी उत्तर प्रदेश और डी राजस्थान। तो किस राज्य में धार्मिक स्थल खोलने की परमिशन दी गई है? राजस्थान में। राजस्थान में जो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने बोला है एक सितंबर से सभी धार्मिक स्थल खुल जाएंगे। अब आप मुझे बताइए राजस्थान की कैपिटल क्या है? यहाँ पर जो है वो राजस्थान की कैपिटल है। कैपिटल क्या है राजस्थान की? चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहला राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर। राज्यपाल कौन है राजस्थान के? तो कलराज मिश्र। मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। राजस्थान भारत गणराज्य का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा राज्य है, यानी जो राजस्थान है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। इसके पश्चिम में पाकिस्तान, दक्षिण पश्चिम में गुजरात, दक्षिण पूर्व में मध्य प्रदेश, उत्तर में पंजाब, उत्तर पूर्व में उत्तर प्रदेश और हरियाणा स्थित है। यानी हमें पड़ोसी राज्य भी पता होने चाहिए कौन कौन से हैं, और ये भी पता होना चाहिए कि राजस्थान की सीमा किस देश से लगती है, तो पाकिस्तान के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सरकार ने डीजल पर वैट की दर को तीस फीसदी से घटाकर कितने फीसदी करने का फैसला किया है? तो ऑप्शन देख लेते हैं इसके। ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन है हमारा ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव फीसदी, बी ऑप्शन है सोलह दशमलव सात पाँच फीसदी, सी ऑप्शन है सोलह दशमलव नौ पाँच फीसदी और ऑप्शन ऑप्शन डी है हमारा एटीन पॉइंट सेवन फाइव फीसदी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? सोलह पॉइंट सेवन फाइव फीसदी। तो अब देख लेते हैं दिल्ली के बारे में जान लेते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी हैं, जो आम आदमी पार्टी से हैं। उपराज्यपाल कौन है? तो उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल जी। यहाँ पर दिल्ली का नक्शा है, आप देखना चाहते हैं तो देख लीजिए दिल्ली को कितने डिस्ट्रिक्ट्स में बांटा गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय मानक यानी आईएस व्यवस्था के तहत भारत ने मार्च 2021 तक कितनी वस्तुओं को शामिल करने की घोषणा की है? ऑप्शन देख लेते हैं अब। तीन सौ इकहत्तर श्रेणियाँ, तीन सौ एक श्रेणियाँ, दो सौ ग्यारह श्रेणियाँ या एक सौ इक्कीस श्रेणियाँ। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा तीन सौ इकहत्तर श्रेणियों को मार्च 2021 तक आईएस की यानी भारतीय मानक ब्यूरो अपने लिस्ट में जो है वो शामिल करेगा। ये आप इसका साइन देख सकते हैं, लोगो देख सकते हैं, किसका? Bureau of India Indian standard. किसका लोगो है ये? Bureau of Indian standard. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा सरकार ने पहलवान बबीता फोगाट और किसे खेल विभाग के उपनिदेशक यानी डिप्टी डायरेक्टर बनाया है? तो आंसर आंसर देखते हैं हमारा ऑप्शन क्या है। ऑप्शन कविता दलाल, दूसरा विनेश फोगाट, तीसरा साक्षी मलिक और चौथा इनमें से कोई भी नहीं। तो किसे बनाया गया डिप्टी डायरेक्टर बबीता फोगाट के साथ? तो बनाया गया कविता दलाल को, जिनको कविता देवी के नाम से भी आप जानते होंगे। ये किस खेल से संबंधित है आप हमें कमेंट करके बताइए कि कविता देवी या कविता दलाल जो है वो किस खेल से संबंधित है और ये बबीता फोगाट जी हैं वो किस खेल से संबंधित है। चलिए देखते हैं, इनके बारे में जान लेते हैं। जो कविता दलाल जी हैं वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ई में अपने रिंग नाम कविता देवी के नाम से जानी जाती हैं। अगला क्या है, वह भारतीय राष्ट्रीयता की डब्ल्यू डब्ल्यू ई में कुश्ती करने वाली पहली भारतीय महिला पेशेवर पहलवान हैं। सोलह साल 2016 में उन्होंने दक्षिण एशियाई खेलों में 75 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। कब जीता था? 2016 में एशियाई खेलों में 75 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। किन्होंने जीता था? तो कविता दलाल जी ने जीता था। अब बबीता फोगाट के बारे में जान लेते हैं। तो स्कॉटलैंड के ग्लासगो में आयोजित कॉमनवेल्थ कॉमनवेल्थ गेम 2014 में भारतीय महिला पहलवान बबीता कुमारी ने 55 किलोग्राम वर्ग में फ्री स्टाइल कुश्ती में कनाडा की महिला पहलवान ब्रितानी लाबे लाबेरदुरे पहलवान को हराकर भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता था। तो कॉमनवेल्थ गेम में बबीता फोगाट जी ने हमारे देश के लिए स्वर्ण पदक जीता था। इनके ऊपर हाल ही में एक फिल्म भी बनी है जिसका नाम है दंगल। बबीता फोगाट के पिता महावीर फोगाट है जो एक कोच है। अगला क्वेश्चन है हमारा, नासा ने हाल ही में मंगल ग्रह पर अध्ययन करने के लिए किस मिशन को लॉन्च किया? तो पहला है हमारा ऑप्शन आर्टेमिस वन, दूसरा जुपिटर 2020, तीसरा मार्स 2020 और चौथा इसमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है मार्स 2020। ये नासा का लोगो है। चलिए नासा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से नासा बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो सबसे पहले नासा की फुल फॉर्म क्या है? तो नासा की फुल फॉर्म है National Aeronautic and Space Administration. NASA की स्थापना कब हुई थी? तो 19 जुलाई 1948 में इसके पूर्वाधिकारी संस्था National Advisory Committee for Aeronautic, यानी इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया था? नासा कर दिया गया था। इस संस्था ने 1 अक्टूबर 1948 से कार्य करना शुरू किया। तो नासा ने कब से काम करना शुरू किया? 1 अक्टूबर 1948 से। और इसकी स्थापना कब हुई? 19 जुलाई 1948। अब इसका मुख्यालय कहाँ है? तो मुख्यालय जो है इसका वॉशिंगटन डीसी में है। नारा क्या है नासा का? For the benefit of all, यानी सबकी भलाई के लिए। जो नासा का नारा है या जो नासा का स्लोगन है वो क्या है? सबकी भलाई के लिए या for the benefit of all. देखिए हाल के दिनों में चीन, संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई के बाद जो है अमेरिका तीसरा देश बन गया है मंगल ग्रह के लिए अपना उपग्रह भेजने के लिए। यानी एक महीने के अंदर इन तीन देशों ने अपने अपने उपग्रह उपग्रह जो हैं वो मंगल ग्रह पर भेजे हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस यानी world day against trafficking in person निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? यानी ये जो डे डे है world day against trafficking in person वो कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं हमारा। पहला ऑप्शन है पंद्रह जनवरी, दूसरा ऑप्शन है पच्चीस मार्च, तीसरा ऑप्शन है तीस जुलाई और चौथा ऑप्शन है दस अप्रैल। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है तीस जुलाई। अब चलिए इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं हम। World day against trafficking in person, इसकी देखिए इसका लोगो आपको मैंने पहले दिखा दिया था। अब आगे पढ़ते हैं। इसे 2013 में प्रस्ताव किया गया था और यूएन के द्वारा इसको स्वीकृति 2013 में दी गई थी, यानी 2013 से world day against trafficking in person मनाया जाता है हर साल। कब? 30 जुलाई को। मानव तस्करी के विरुद्ध जागरूकता और पीड़ित व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा के लिए 30 जुलाई को मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब से मनाया जाता है? तो 2013 से मनाया जाता है। इस वर्ष यूएनओडीसी यानी United Nation Office of on Drugs and Crime द्वारा मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस की थीम जो है वो क्या है? Committed to the senses working on the frontline to earth human trafficking, यानी इस बार का जो थीम है वो ये रखा गया है। इस साल का जो थीम है वो ये रखा गया है। चलिए आगे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार विश्व भर में लगभग 21 मिलियन लोग बंधुआ मजदूरी के शिकार हैं। यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार जो है वो 21 मिलियन जो लोग हैं वो बंधुआ मजदूर मजदूरी अभी भी करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय मूल के किस राजनेता को हाल ही में सिंगापुर के इतिहास में पहली बार विपक्ष का नेता बनाया गया है? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं। मोहनलाल, दूसरा है प्रीतम सिंह, तीसरा है राहुल त्यागी और चौथा है विक्रम सचदेवा। इसका करेक्ट आंसर है प्रीतम सिंह। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राष्ट्र प्रमुख ने हाल ही में किस युवा भारतीय कार्यकर्ता को नए सलाहकार समूह के लिए नामित किया है? ऑप्शन है अर्चना सोरेंग, मोहिनी सिंह, अनीता त्यागी और कोमल सचदेवा। तो हमारा करेक्ट आंसर है अर्चना सोरेंग। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से करते रहे। तो मिलते हैं कल इसी वक्त, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।